नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका blackboard में। आज का इंपॉर्टेंट वीडियो बहुत ही खास है क्योंकि आज हम एक ऐसी जोरदार ट्रिक लेके आए हैं जिसका परीक्षा में बहुत ही ज़्यादा उपयोग होता है। जी हाँ, प्रमुख नदियों के उद्गम स्थल। दोस्तों, इनसे रिलेटेड प्रश्न हर परीक्षा में पूछे जाते हैं और लेकिन स्टूडेंट कई बार कोई जोरदार ट्रिक ना होने के कारण या कहें उनको दिमाग में मेमोराइज ना होने के कारण छोड़ के चले आते हैं। कैसा भी स्टूडेंट हो, मैं ये गारंटी देता हूँ इस वीडियो को देखने के बाद वो परीक्षा में इससे रिलेटेड प्रश्न छोड़ेगा नहीं, गारंटीड करके आएगा, वो भी दो सेकंड के अंदर। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करता हूँ मैं। ये हैं नदियाँ और यहाँ पर हैं दोस्तों इनके उद्गम स्थल। तो एक एक करके शुरू करते हैं दोस्तों। सामने है आपके कौन सी नदी? सिंधु और ब्रह्मपुत्र, और इसका उद्गम क्या है? मानसरोवर झील। तो दोस्तों कैसे याद रहेगा? दोस्तों यहाँ पर है सिंधु और ब्रह्मपुत्र, तो सिंधु को हम याद रखेंगे साधु, और यहाँ ब्रह्म मतलब ब्राह्मण। तो दोस्तों साधु ब्राह्मण जो होते हैं इनका हमेशा मान सम्मान होता है। हमारा जो समाज है उसने हमेशा साधु और ब्राह्मणों को मान सम्मान ही दिया है। बस ये चीज़ आपको याद रखनी है कि ये बात तो सत्य भी है कि जो साधु महात्मा होते हैं, साधु ब्राह्मण होते हैं, उनका मान सम्मान हमारा समाज हमेशा से करता रहा है। तो बस इस ट्रिक से ही आपको याद हो जाएगा कि सिंधु और ब्रह्मपुत्र का जो उद्गम स्थल है वो मानसरोवर झील है, यानी कि मान सम्मान। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों झेलम नदी और इसका उद्गम स्थल क्या है? शेषनाग। कैसे याद रहेगा दोस्तों? सिंपल सी बात है दोस्तों, झेलम यानी कि झेलना, झेलने से रिलेटेड है। और यहाँ पे शेषनाग की बात हो रही दोस्तों। नाग अगर काट ले तब तो तब तो आप बच भी सकते हैं, लेकिन अगर शेषनाग ही स्वयं काट ले, शेषनाग जानते हैं भगवान विष्णु जिसके के सैया के रूप में शेषनाग हैं, तो यदि शेषनाग काट ले फिर तो आप झेल भी नहीं पाओगे, यानी कि आपका झेलना दुष्कर हो जाएगा। तो बस यही याद रखना है कि झेलम नदी शेषनाग से निकली है। ठीक है, बस इतना याद रखना और ये ट्रिक काफ़ी कामयाब होगी इसके लिए। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों हम चिनाब नदी और इसका उद्गम स्थल क्या है? बारालाचाला दर्रा। कैसे याद होगा दोस्तों? बहुत ही सिंपल है। चिनाब, चिनाब को आप चीन याद कर लीजिए, चीन। ठीक है, चिनाब को चीन से याद कर लीजिए, चीन, काफ़ी कुछ सिमिलरिटी है। और ये बड़ी बड़ी चालें चलता है, बार बार चालें चलता है। क्या करता है? बार बार चाल चलता है, बारह चाला, बार बार चाल कौन चलता है? चीन चलता है। आपने देखा ही होगा डोकलाम का केस, तो इंडिया के अगेंस्ट बार बार चाल चलता है, दुनिया में भी चलता है, सबके साथ, हर पड़ोसी मुल्क के साथ उसकी लड़ाई रहती है। तो बस ये ट्रिक आप कभी नहीं भूलोगे कि चिनाब जब भी आएगा तो आप बार बार चाल, चिनाब को चीन से जोड़ोगे और यहाँ पर बार बार चाल चलता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं दोस्तों रामगंगा नदी। कैसे याद होगा दोस्तों? नैनीताल, नैनीताल कैसे याद होगा दोस्तों? राम गंगा। तो राम गंगा आपको एक गाना याद होगा, राम तेरी गंगा मैली। तो मैली को नैनी, मैली नैनी, काफ़ी हद तक सिमिलरिटी है दोनों में, मैली नैनी, ठीक है। राम तेरी गंगा मैली, मैली और नैनी, ऐसे आपको याद हो जाएगा ये, और परीक्षा में गारंटीड करके आएंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं रवि और व्यास, रावी और व्यास, और इसका उद्गम स्थल क्या है दोस्तों? रोहतांग। कैसे याद होगा दोस्तों? रोहतांग। दोस्तों रवि नाम का एक लड़का है, आपको याद रखना, और उसको क्या लगी? प्यास लगी। रवि नाम के एक लड़के को प्यास लगी तो वो क्या करेगा? रोएगा। भाई एक छोटा सा बच्चा है, उसको अगर प्यास लगेगी तो क्या करेगा? वो रोएगा, रोहतांग, ठीक है। इस तरीके से आपको ये तैयार हो जाएगा। नेक्स्ट लेते हैं हम दोस्तों नर्मदा और सोन नदी, और इसका उद्गम स्थल क्या है? अमरकंटक। कैसे याद होगा दोस्तों? नर्मदा से दोस्तों आप नमर्द याद रखिए, नामर्द। दोस्तों जो नामर्द लोग होते हैं वो उनका जीवन कभी अमर नहीं हो सकता, यानी कि वो लोग मर जाने योग्य हैं। कैसे योग्य हैं? नामर्द लोग मर जाने योग्य हैं। बस ये आपने अगर याद कर लिया तो आप कभी नहीं भूलेंगे। नामर्द, नर्मदा से आपको नामर्द याद रखना है, ठीक है। बस याद करने की ये ट्रिक है, इसको किसी अन्य चीज़ से मत समझिएगा अन्यथा। नामर्द, ठीक है, नर्मदा से आपको नामर्द दिमाग में रखना है कि नामर्द की बात हो रही है, ठीक है। और नामर्द लोग कैसे होते हैं? मर जाने योग्य होते हैं, मर जाने योग्य होते हैं, ठीक है। तो बस मर अमर काफ़ी हद तक सिमिलरिटी है, ऐसे आपका काम चल जाएगा, ठीक है। दूसरी चीज़ सोन नदी। अब सोन नदी का कैसे आप अमरकंटक याद रखोगे? तो दोस्तों सिंपल सी बात है, सोना जो होता है ना, सो, स्वर्ण, सोना पाना कंटक समान है, मतलब बहुत कठिन है, बहुत दुष्कर है। सोना पाना कंटक समान है, मतलब कंटक समझ लो कांटों पे चलना, चल के सोना मिलता है जाके कहीं, तो बस ये याद रखिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम दोस्तों ताप्ती नदी। ताप्ती नदी का दोस्तों कहाँ उद्गम स्थल है? ये है मुल्ताई। तो इसमें कुछ ज़्यादा आपको ढूंढना नहीं है, काफ़ी हद तक सिमिलरिटी है ताप्ती और ताई। देखिए इसमें भी वैसे ही आ रहा है ताप्ती ताई, ताप्ती ताई, तो काफ़ी हद तक सिमिलरिटी है। इसने इतने से आपको याद हो जाएगा कि ताप्ती नदी का उद्गम स्थल मुल्ताई है, ठीक है। नेक्स्ट है यमुना नदी और इसका स्थल है उद्गम स्थल है यमुनोत्री। इसमें भी कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत ही सिंपल है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों गंडक नदी और इसका कहाँ पर है? नेपाल। कैसे याद होगा दोस्तों? गंडक से आपको याद रखना है गेंडा, ठीक है। और गेंडे को क्या करते हो? नापाल। नापाल, भाई गेंडे को कौन पालता है आज के समय में, बताओ मुझे। है तो राजा महाराजा भी नहीं पालते थे, हाथी पालते थे, घोड़ा पालते थे, ठीक है, हिरन पालते थे, गेंडा कोई नहीं पालता था, तो इसलिए गेंडा ना पाल। बस सिंपल है, आपको कुछ नहीं करना, बस ये ध्यान रखना है गंडक मतलब गंडक की सिमिलरिटी गेंडा से है, ठीक है, और इसे ना पाल, तो इस तरह से आपको नेपाल याद रहेगा। ऑप्शन में जैसे आएगा आप लगा दोगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम दोस्तों कोसी, कोसी और सप्तकोशी की काफ़ी हद तक सिमिलरिटी है, इसलिए इसमें भी आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं, बहुत ही सिंपल है, आसान है। कोसी सप्तकोशिकी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं महानदी, और इस, इसका उद्गम स्थल क्या है? शिव, शिवाहा। कैसे याद रहेगा दोस्तों? जो महानदी यानी सबसे बड़ी नदी है उसके सिवा और कौन हो सकता है? सिंपल सी बात है, सिवा, सिवाहा से आप सिवा, इसके सिवा और कौन है? महानदी यानी कि सबसे बड़ी नदी, और सबसे बड़ी नदी तो उसके सिवा कोई और हो ही नहीं सकता, वही सबसे बड़ी है। जो महानदी है वही सबसे बड़ी है, उसके सिवा और कोई नहीं हो सकता। तो बस महानदी सिवाहा, इतना आपको याद रहेगा। तो ऑप्शन में जैसे आएगा आप तुरंत लगा लोगे, ध्यान रखना। ये ऑप्शन के लिए ये सब ट्रिक बहुत ज़ोरदार होती है, इसमें समय की बचत होती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम गोदावरी नदी, और इसका क्या है? त्र्यंबकेश्वर। कैसे याद रहेगा दोस्तों? गोदावरी में आपको गोद लेना है, ठीक है, क्या लेना है? गोद। और गोद में कौन? त्र्यंबकेश्वर। अम्बे माँ जो होती हैं वो हमारी माँ के समान होती हैं, त्र्यंबे, त्र्यंबकेश्वर। तो माँ के समान, माँ की गोद में हर कोई जाना चाहता है। क्या माँ की गोद में हर कोई जाना चाहता है? बस इतना ही याद रखना आपको। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं दोस्तों। कावेरी नदी, और ये कहाँ से निकली? ब्रह्मगिरी पहाड़ी से। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट था, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, म-, परंतु इसकी कोई ज़ोरदार ट्रिक हम नहीं बना पाए। हम चाहते हैं कि अगर आपके पास कोई अच्छी ट्रिक हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, ताकि अन्य लोगों तक वो पहुंच सके और लोगों की हेल्प हो सके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम चंबल। चंबल का उद्गम स्थल क्या है दोस्तों? जना पाओ। तो चंबल को आप कंबल से याद करो, साउंड करता है ना, चंबल कंबल, चंबल कंबल। तो कंबल को कहाँ तक ओढ़ा जाता है दोस्तों? पाँव तक, अपने पाँव तक, यानी पैर तक। पाँव मतलब पैर, ठीक है, पाँव भी तो बोलते हैं। तो कंबल को कहाँ? पाँव तक ओढ़ा जाता है। इतना बड़ा कंबल होना चाहिए कि आपके पाँव तक पहुँच जाए, समझ गए? बस याद रखिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम कृष्णा नदी, और कृष्णा नदी का उद्गम स्थल क्या है? महाबलेश्वर। तो बहुत ही सिंपल है, कुछ नहीं याद करना है। भगवान कृष्ण और उनसे बड़ा बलवान कौन हो सकता है? कोई नहीं, तो वो महाबलेश्वर ही है एक तरह से। चलिए दोस्तों नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं, और काफ़ी इंपॉर्टेंट है लूनी नदी। लूनी नदी, और सामने क्या है? नाग पहाड़। तो आप कैसे तैयार करें हम इसका उद्गम स्थल? लूनी नदी का उद्गम स्थल है नाग पहाड़। दोस्तों लूनी से आपको लोन याद करना है, लोन समझ गया ना, उधार। तो लोन लेना बिल्कुल नाग डसने के समान है। आपको पता ही होगा कि इंडिया में लोग लोन लेने से बहुत डरते हैं, मतलब इतनी बड़ी पॉपुलेशन है कि ज़्यादातर लोग, मैक्सिमम लोग उधार पसंद नहीं करते, उन्हें उधार लेना अच्छा नहीं लगता, वो लोग बैंक के सामने लोन नहीं लेते। ऐसा इसलिए क्योंकि उनका ये मानना है कि ये बिल्कुल मरने के समान है, ये समझ लो कि उनको नाग डस ले, एक तरीके से, अगर लोन नहीं चुका पाए तो विष के समान है, नाग के विष के समान है। तो बस यही ट्रिक है, इसमें कुछ भी रॉकेट नहीं है, बहुत सिंपल है, याद रहेगा आपको, मैं गारंटी देता हूँ। ठीक है, आप अपने ऊपर सोच के देखो कि लोन लेना आपके लिए ऐसे ही से है जैसे नाग के विष के समान। ठीक, चलिए देखते हैं नेक्स्ट, यंगसी नदी। तो यंगसी नदी कहाँ? तिब्बत। तो यार इसमें तो कुछ सीखना ही नहीं है, यंग यानी कि जवान लोग, ठीक है, और तिब्बत के लोग तो जवान ही होते हैं, क्यों? क्योंकि वो पहाड़ों पे रहते हैं। आप देखो उनके यहाँ जो सत्तर साल के लोग भी होते हैं वो भी लगता है कि पैंतीस साल के हों, सीधे सीधे आधे का डिफरेंस। तो तिब्बत के लोग कैसे होते हैं? यंग ही होते हैं, देखने में भी काफ़ी यंग होते हैं। ठीक, तो बस ये ट्रिक हो गई, बहुत ही सिंपल है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं साबरमती नदी, और ये इसका उद्गम स्थल क्या है? जयसमंद झील। कैसे याद रहेगा दोस्तों? साबरमती नदी से आपको महात्मा गांधी याद आते होंगे। कौन याद आते होंगे? महात्मा गांधी जी। और गांधी जी की क्या, गांधी जी ने हर तरफ जय की अपनी, वो हर जगह जीते, उनकी जय हुई, आज भी उनकी जय हो रही है। तो साबरमती से आपको महात्मा गांधी याद रखना है और उसका उद्गम स्थल जयसमंद झील। जैसे ही ऑप्शन में आएगा और आपने देखा कि उसमें जय लगा है, आप टिक कर दोगे तुरंत। ठीक है, इस तरीके से आप तुरंत आंसर का सही आंसर टिक करोगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम दोस्तों, दामोदर नदी, और इसका उद्गम स्थल क्या है? छोटा नागपुर का पठार। कैसे हम बताएंगे, कैसे इसे सेट करेंगे दोस्तों? दामोदर से आप सेट करो दमदार, दमदार, जाहिर सी बात है, दामोदर दमदार, दामोदर दमदार, काफ़ी हद तक सिमिलरिटी लग रही है। तो जो छोटा नाग भी होगा ना वो भी दमदार होगा, ऐसा नहीं कि सिर्फ बड़े नाग दमदार होते, ये बस आपको याद रखना है दमदार। तो दोस्तों जब आप पाँच छः बार इस ट्रिक को रिवाइज करेंगे तो अपने आप याद हो जाएगा। दामोदर यानी दमदार, छोटा नाग भी दमदार होता है, ठीक है, वो भी काट ले तो विष चढ़ जाएगा आपके ऊपर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं घाघरा नदी, और इसका उद्गम स्थल क्या है? मात्सुतुंग। कैसे याद होगा दोस्तों? घाघरा, घाघरा में आपको घाघ पकड़ना है। क्या? घाघ। घाघ लोग जानते हैं ना, जिन जिनसे आप बार बार बोलो कुछ कुछ उगलवाने की कोशिश करो लेकिन वो लोग बिल्कुल चुप होते हैं, मतलब एक तरह के धूर्त लोग होते हैं जो कि कुछ बोलते नहीं। घाघ कहते नहीं ये फला आदमी बहुत ज़्यादा घाघ हो गया, घाघ मतलब बहुत ज़्यादा चुप रहने वाला, जो अपनी बात को जाहिर न करे, बोले ना। तो ऐसे लोगों से क्या दुनिया तंग हो जाती है। क्या हो जाती है? तंग हो जाती है। लोग ऐसे ऐसे लोगों से तंग हो जाते हैं। किससे? घाघ लोगों से। बस सिंपल ट्रिक है, याद हो गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं नील नदी, और कैसे याद होगा हमें? नील नदी का उद्गम स्थल विक्टोरिया झील। कैसे याद होगा? सिंपल है दोस्तों, विक्टोरिया को तो जानते ही हम, विक्टोरिया रानी विक्टोरिया, वो कैसे कपड़े पहनती थी? सफ़ेद, और सफ़ेद कपड़ों पे नील चढ़ानी पड़ती है ताकि वो लंबे समय तक चमकदार दिखें।
सफ़ेद कपड़ों पे दोस्तों नील चढ़ाई जाती कि ताकि वो चमकदार दिखें। तो बस इसी तरह से नील नदी कहाँ से निकली है? विक्टोरिया से, विक्टोरिया झील से। चलिए दोस्तों नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं हम दोस्तों। अमेजन नदी, अमेजन का कहाँ से उद्गम हुआ? लैंगोविल फेरी। कैसे याद होगा दोस्तों? अमेजन से आपको याद रखना है अमेजोन, अमेजोन डॉट इन, ये वेबसाइट है जहाँ से आप परचेज करते हैं सामान ऑनलाइन। कैसे याद होगा दोस्तों? लैगोविल फेरी। तो यहाँ पे बिल लिखा है, बिल मतलब खरीदने से संबंधित। अरे बिल तो तभी दोगे जब कुछ खरीदोगे, ठीक है। तो वो बिल लेंगे, क्या लेंगे ये लोग? बिल लेते हैं, अमेजन वाले बिल लेते हैं तब आपको सामान देते हैं, ठीक है। साथ में या कह, या कह सकते हैं आपकी बिल देते हैं साथ साथ अमेजन वाले जब आते हैं तो लैगोविल फेरी, ठीक है। बस इस तरह फे, फेरी मतलब सामान देना कुछ भी। तो इस तरीके से अमेजन नदी का लैगोविल फॉरेस्ट, जैसे ही बिल आएगा आप लगा दोगे अमेजन से। चलिए नेक्स्ट देखते हैं डैन्यूब नदी और इसका है ब्लैक फॉरेस्ट। डैन्यूब से क्या याद रखेंगे दोस्तों? डैन्यूब से याद रखिए दानव, डैन्यूब से याद रखिए दानव। और दानव कहाँ रहते रहते थे? ब्लैक फॉरेस्ट, यानी कि काले जंगलों में। जी हाँ, काले जंगलों में दानव रहते थे, एक से एक बड़े बड़े दानव रहते थे, ठीक है। तो बस यही याद रखना आपको, जैसे ही डैन्यूब आएगा आपको समझ लेना है डैन्यूब दानव, दोनों में सिमिलरिटी। और दानव कहाँ रहते थे? ब्लैक फॉरेस्ट, घने जंगलों में। इतना काफ़ी होगा, आप जब ऑप्शन आएगा तो आप उसमें लगा ही लोगे, गारंटी है मेरी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों होंगहो नदी और इस, इसका उद्गम स्थल क्या है? कुनलुन। दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था इसलिए हमने इसे स्लाइड में स्थान दिया, लेकिन इसकी कोई ट्रिक हम नहीं बना पाए। हम चाहते हैं कि अगर आपके पास इसकी कोई सॉलिड ट्रिक हो तो कमेंट में हमें लिख के ज़रूर बताइए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों वोल्गा नदी और इसका उद्गम स्थल क्या है? वल्दाई। इसमें काफ़ी हद तक सिमिलरिटी है वोल्गा वल्दाई, वोल्गा वल्दाई, तो इसलिए कुछ याद करने की ज़रूरत इसमें नहीं है किसी ट्रिक को बनाने की। नेक्स्ट देखते हैं हम दोस्तों सतलज और इसका उद्गम स्थल क्या है? राकसताल, ठीक है। कैसे याद रहेगा दोस्तों? सतलज में यानी कि लाज रखना, लाज रखने की बात हो रही है। और यहाँ क्या राकस यानी कि राक्षस। तो ये जो राक्षस होते हैं ना, ये किसी की लाज नहीं रखते। जितने भी राक्षसी प्रवृत्ति के लोग होते हैं ये बेइज्जत कर देते हैं सामने वाले को, इन्हें किसी की लाज, लाज से मतलब नहीं, इनकी खुद भी लाज शर्म हया मर चुकी होती है। तो बस यही याद आपको रखना कि सतलज यानी लाज से रिलेटेड है और राकस, ठीक है, मतलब कि राक्षसी प्रवृत्ति के लोगों को किसी की लाज से कोई लेना देना नहीं होता, ठीक है। तो दोस्तों ये महत्वपूर्ण ट्रिक थी, साथ ही साथ ये प्रश्न है आप लोगों के लिए। मैं चाहूँगा कि इसका आंसर आप हमें कमेंट में लिख के ज़रूर बताइए कि भारतीय मरुस्थल की एक महत्वपूर्ण नदी कौन सी है? A Luni, B Narmada, C Krishna या फिर डी व्यास, कौन सी है आप हमें कमेंट करके बताइए। साथ ही साथ दोस्तों हम ये बताना चाहेंगे कि मोर देन 400 प्लस वीडियोज़ हमारे वेबसाइट इस पे चैनल पे अपलोड कर दिए गए हैं। Playlist में जाके आप सभी इन सभी को देखिए, इसमें खूब सारी ट्रिक के हैं, हिंदी के काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियोज़ पड़े हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि लोगों का भला हो सके।
अगर आप क्विज़ लगाने में इंटरेस्टेड हैं और साथ ही साथ दूसरी अन्य करंट अफेयर और इन सबको डाउनलोड करते हैं तो हमारी वेबसाइट जॉबरिका डॉट कॉम पर, जी हाँ दोस्तों, जॉबरिका डॉट कॉम पर जाइए और यहाँ पर क्विज़ लगाइए, प्रैक्टिस करिए ज़्यादा से ज़्यादा। इसके साथ साथ हम चाहेंगे कि अगर आप ट्रिक से रिलेटेड कोई आपके दिमाग में प्रश्न है या आप चाहते हैं कि पर्टिकुलर टॉपिक पर हम ट्रिक बनाएं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, बेझिझक बताइए। ठीक है, आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर किसी वीडियो में। धन्यवाद।